हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका struggle study academy में। तो दोस्तों देखिए, पिछला जो हमने वीडियो बताया था वास्तविक संख्या अध्याय एक प्रश्नावली एक दशमलव चार का पहला प्रश्न हमने कंप्लीट करा दिया था, राइट। और अगर उसका आप वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप सबसे पहले उसी को देख लीजिए, है ना, कि आपको शांत और अशांत के बारे में पता चल जाएगा कि कोई संख्या जो अंश बटा हर के रूप में होता है कोई भिन्न, तो वो शांत कब होता है और अशांत कब होता है। हमने वहाँ पे रूल बताया था कि जब हर जो होता है दो के घात यम और गुणे यम के घात पाँच के घात यन के रूप का होता है, या केवल दो, दो के घात यन के रूप का होता है, या केवल पाँच के घात यन के रूप का होता है, और यन बराबर जैसे एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह ले सकते हैं हम लोग, तो वो संख्या जो होता है शांत होता है। अथवा अगर उसके अलावा कोई भी संख्या हो, या जैसे तीन के घात के रूप में हो, पाँच के सॉरी छः के घात, या हम लोग छः का घात कह लें, या आठ का घात, आठ तो हो जाएगा बल्कि हमारा दो ही के घात हो जाएगा। मतलब इन दोनों संख्या को छोड़ के अदर कोई भी संख्या होता है तो वो शांत नहीं होता है, है ना। तो इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था और आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे प्रश्न संख्या दो और तीन, है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं प्रश्न संख्या दो। तो यहाँ पे देखिए आप लोग, सबसे पहले हमने बताया था पहले वाले में कि कौन-कौन शांत है और कौन-कौन अशांत है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर इसमें दो क्या कह रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे ध्यान से आप समझिएगा इसको, है ना। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ऊपर दिए गए प्रश्नों में, किनमें, तो ये जितना भी प्रश्न है इसमें उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत है। अब आपको ये बताना है कि इसमें से कौन शांत था, है ना, उसको छांट लेना है आपको। और फिर शांत संख्या, जैसे हमारा पहला नंबर शांत था ना, तेरह बटा इकतीस सौ पच्चीस, ये हमारा शांत है। तो इसका जो दशमलव प्रसार है कहाँ तक गया हुआ है, तीन अंक तक गया है, चार अंक तक गया है, उसे आपको लिख कर दिखाना होगा। तो हम बता दें आपको कि कौन कौन शांत था। तो देखिए तेरह बटा में इकतीस सौ पच्चीस ये दो के घात यन और पाँच के घात यन के रूप का था, तो ये भी शांत था, ये भी शांत था और ये भी शांत था हमारा, है ना। उसके बाद ये भी शांत है क्योंकि ये तो साफ दिखाई दे रहा है आपको। उसके बाद ये शांत नहीं था क्योंकि इसके सात का घात दिया हुआ है ना, तो ये शांत नहीं होगा। उसके बाद अब देखिए ये भी शांत हो जाएगा, ये शांत हो जाएगा, शांत नहीं होगा, अशांत ही होगा, लेकिन इसका दशमलव प्रसार जो है ये हमारा क्या है, तो ये दो के घात यन और पाँच के घात, हम कह दें कि इसको अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो दशमलव के कुछ ही संख्या तक ये कट जाएगा, है ना। तो इसलिए ये भी शांत, शांत नहीं होगा, लेकिन ऐसा हम कह लें तो तीन पचे पंद्रह, ये शांत तो नहीं होगा, लेकिन इसका दशमलव प्रसार जो है शांत है। यानी कि कहने का मतलब है कि इसको ज़्यादा दूर तक हम लोग ले जा सकते हैं, है ना। या हम लोग इसको करके देख लेते हैं। पंद्रह से अगर इसको छः को डिवाइड करते हैं तो जीरो पॉइंट चार बार में चला जाएगा, है ना। तो ये इसका भी हम लोग कह देंगे कि ये भी ले सकते हैं हम लोग। इसका भी दशमलव प्रसार शांत है क्योंकि इसका भी डॉट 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 या बार नहीं आ रहा है, है ना। उसके बाद इसके उपरांत अगर हम लोग देख ले तो ये पैंतीस बटा पचास भी हमारा क्या है, शांत है। तो हम कौन कौन सा बताया हमने, ये पहला नंबर, उसके बाद ये दूसरा नंबर, उसके बाद ये चौथा नंबर हमने बताया, और ये छठवां नंबर, और फिर ये हमारा आठवां नंबर है, और उसके बाद ये हमारा नौ नंबर है, है ना। तो इन सभी संख्याओं को हम लोग ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे दोस्तों छाट कर लिख लिया जो जो शांत थे, है ना। कहने का मतलब है कि जिसका दशमलव संख्या के बाद जो है, अगर पॉइंट के बाद संख्या का अगर समाप्ति हो जाती है कुछ अंकों के बाद, तो उन सभी संख्याओं को आपको लिख लेना है, है ना। तो हमने पहला ले लिया, फिर दूसरा ले लिया, चौथा ले लिया, फिर छठवां ले लिया, है ना, और ये आठवां है और ये नौ नंबर है। तो आप देख सकते हैं इन सभी को मैंने पहले वीडियो Lecture में सारा समझा दिया है डीपली में, है ना। तो जैसे कि अगर हम लोग बात करें यहाँ पर क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में कह रहे हैं यहाँ पर उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत है। आपको ये बताना है। खैर देखिए, अगर अगर हम लोग नियम के अनुसार देखें तो ये वाला जो संख्या है शांत नहीं है, क्योंकि दो के घात यम या पाँच के घात यन के रूप का होगा या दोनों रहे तभी जाकर वो संख्या भिन्न जो है शांत है, वरना अशांत है। तो इस संख्या को हम लोग अशांत भी कह सकते हैं, ठीक ना, इसे अशांत ही कहेंगे हम लोग, क्योंकि ये केवल दो या पाँच के घात यन के रूप का नहीं है, इसी में तीन भी आ जा रहा है ना, क्योंकि तीन पचे पंद्रह, समझ पा रहे हैं आप। तो वही कहने का मतलब है। लेकिन हाँ, इसका दशमलव जो प्रसार है वो क्या है हमारा, वो पॉइंट के एक ही अंक बाद कट जा रहा है, इसलिए मैं इसको भी ले लिया हूँ, है ना। तो अगर आपका मर्जी करे तो इसको नहीं भी ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूँ आपको कि यहाँ पे अगर जैसे अगर तेरह बटा तेरह में हम इकतीस सौ पच्चीस का अगर भाग देते हैं तो ये कट के आता है जीरो दशमलव डबल जीरो एक चार छः बार में चला जाएगा। इसमें बोला है ना कि आपको संख्याओं के दशमलव प्रसारों को भी लिखना है कि कितने पॉइंट के कितने अंक तक जाकर ये कट जाएंगे, है ना। तो ये पहला का हो गया दोस्तों। अब देखिए इसमें का दूसरा जो है, अगर आप सत्रह में आठ का डिवाइड करते हैं तो ये आ जाता है दो दशमलव एक दो पाँच आ जाएगा लगभग, है ना, ये कट जाएगा पूरा पूरी इतना तक। फिर अगर पंद्रह बटा में सोलह सौ से अगर भाग देते हैं आप तो जीरो दशमलव डबल जीरो फिर नौ तीन सात पाँच, इन सभी को मैं डिवाइड कर दिया हूँ दोस्तों, ठीक। तो लिख दे रहा हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने लिख दिया है ना, ये वाला भी। अब देखिए तेईस और बटा में दो का पावर तीन है तो ये आठ हो जाएगा और ये पाँच पचे पच्चीस हो जाएगा ना, पच्चीस आठे कितना हो जाएगा दो सौ, यानी ये कुल मिलाकर तेईस और बटा में कितना हो जाएगा दो सौ। और जब आप इसे डिवाइड कर देते हैं दोस्तों तो कितने बार में कटेगा, तो जीरो दशमलव एक एक पाँच बार में जाएगा, है ना। अब आगे देखिए छः में अगर पंद्रह से डिवाइड करते हैं, ये तो ऐसे शांत नहीं है तो इसको अगर आपका मर्जी करे तो इसे नहीं भी ले सकते हैं, है ना। तो लेकिन हम लोग लिख लेते हैं क्योंकि इसका दशमलव प्रसार देखा जाए तो ये शांत है हमारा, तो ये जीरो दशमलव चार बार में चला जाएगा, राइट। उसके बाद आप पैंतीस बटा में आप पचास को देखिए, पैंतीस बटा पचास जब आप इसे डिवाइड करते हैं तो ये जीरो दशमलव सात बार में चला जाएगा, है ना। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा का पूरा आंसर परफेक्ट रूप से हो जाएगा, है ना। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो Lecture आपको समझ जरूर आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं हम लोग।